Welcome guys, तो आपको फिर से स्वागत है Real King Official में। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आज का दिन का सेकंड आईपीएल मैच होने वाला है RCB vs MI के बीच में। तो भाई इस वीडियो में आपको मैं डिटेल्स में आज बताने वाला हूँ कि आज के मैच के लिए भाई पंत पिक कौन-कौन सा होने वाला है, कौन से ऐसे दो प्लेयर या फिर तीन प्लेयर है जो आपको इजीली मैच विन कर देगा, ठीक है। और देखो भाई, आप अगर सिंगल लीग खेलते हो तो भाई आप 11 प्लेयर 79 या फिर 80% सिलेक्शन वाला 11 प्लेयर लेके कभी नहीं जीत पाओगे, ठीक है। आपको चाहिए होगा एक या दो ट्रंप पिक। वो ट्रंप पिक कौन कौन सा है वो आपको भाई तुक्के में नहीं, लॉजिकली सम, समझना होगा एंड उसको पिक करना होगा लॉजिकली, ठीक है। आप तुक्के में अगर पिक करोगे कि चलो शहबाज अहमद का सिलेक्शन सात परसेंट, चलो इसको लेके चलते हैं, लेकिन आपके पास अगर लॉजिक होगा कि इसको क्यों लेना है तब आप इजीली विन कर पाओगे, ठीक है। वो कौन कौन सा प्लेयर होगा जो आप लॉजिकली ले सकते हो आज के मैच के लिए, वो अब मैं वीडियो में आगे बता दूंगा, ठीक है। और भी बताऊंगा सिंगल लीग में किसको कैप्टन वाइज देना है, ग्रैंड लीग में किसको कैप्टन वाइज देना है, सब कुछ डिटेल्स में बताऊंगा। तो पूरा वीडियो को देखो, आपको सब कुछ मालूम पड़ जाएगा। एंड इस वीडियो में भी भाई वन थाउजेंड का गिव है, क्या करना होगा आगे मैं आपको वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले और एक बात बता देता हूँ, जो भी अभी तक हमारा टेलीग्राम से जुड़े नहीं है जुड़ जाओ, लिंक आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। क्यों जुड़ने के लिए कह रहा हूँ कि भाई देखो आफ्टर लाइनअप जो भी अपडेट आएगा वो हम टेलीग्राम में शेयर करते हैं, ठीक है। मतलब final line, final lineup, pitch report, giveaway वगैरह सब कुछ टेलीग्राम में प्रोवाइड किया जाता है। तो टेलीग्राम से जुड़ना मत भूलना, लिंक आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, पिन करा हुआ, ठीक है। तो चलिए गाइस मैच के बारे में थोड़ा बहुत आपको मैं बताता हूँ। तो ये मैच होने वाला है एम चिन्नास्वामी स्टेडियम पे, बेंगलोर पे, जो कि आरसीबी का होम ग्राउंड है। आठ लास्ट आठ मैच पे तीन मैच बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने जीता है, पांच मैच बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने जीता है। आरसीबी इस ग्राउंड पे 82 मैच पे 42 मैच जीता है और एमआई ने भाई 13 मैच में 10 मैच जीता है। तो एमआई का रिकॉर्ड अच्छा है, हालांकि आरसीबी का होम ग्राउंड है लेकिन एमआई का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है इस ग्राउंड पे। <clears throat> अगर एवरेज स्कोर अगर देखा जाए 2019 के बाद से तो यहाँ पे 160 प्लस रन देखा जाता है, तो मतलब आप कह सकते हो कि हाई स्कोरिंग मैच देखा जा सकता है। और विकेट किसको ज़्यादा मिलता है, लेग ब्रेक बॉलर को, फर्स्ट बॉलर को, ऑर्थोडॉक्स बॉलर को। तो भाई लेग ब्रेक को ना टी ट्वेंटी में विकेट मिलता ही है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना। तो अपने टीम में जितने भी लेग ब्रेक होगा कोशिश करना सबको लेके जाने की, और फर्स्ट इनिंग में जो फर्स्ट बॉलर होगा उनको लेके चलना, क्योंकि वो विकेट ज़्यादा लेता है। रिसेंट कुछ मैच के बारे में अगर बताएं तो इंडिया एंड साउथ अफ्रीका के बीच में जो 2019 में मैच हुआ था उसमें छः विकेट पेसर को, तीन विकेट स्पिनर को मिला था। तो आप देख सकते हो, ठीक है, दो हज़ार उन्नीस का मैच है ये। इस ग्राउंड पे टॉप परफॉर्मेंस किसका किसका है, आरसीबी की तरफ से रोहित, विराट कोहली का 36 का एवरेज है, दिनेश कार्तिक का 16, मैक्सवेल का 25, फाफ डुप्लेसी की पाँच मैच में 122, हर्षल पटेल 17 मैच में 11 विकेट, करण शर्मा चार मैच, भाई देखो लेग स्पिनर को चार मैच में आठ विकेट मिला इस ग्राउंड पे, तो इस बात को ध्यान रखना। मोहम्मद सिराज नौ मैच में आठ विकेट, और एमआई की तरफ से रोहित शर्मा का पंद्रह मैच दो सौ two hundred sixty three run है, पीयूष चावला का भी चौदह मैच में पंद्रह विकेट मिला इस ग्राउंड पे। हेड टू हेड में टोटल एमआई ने नाइनटीन मैच जीता है, आरसीबी ने तेरह मैच जीता है। लास्ट पांच मैच में भाई आरसीबी चार मैच जीतते आ रहे हैं हेड टू हेड में, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। रिसेंट कुछ हेड टू हेड समरी अगर देखा जाए दो हज़ार बाईस में जो मैच खेला गया था, फर्स्ट मैच आरसीबी ने जीता था, उसमें सूर्या कुमार यादव, रोहित शर्मा, ईशान किशन, अनुज रावत ने काफ़ी अच्छा पारी खेला था, विराट कोहली भी अच्छा खेला, हर्षल पटेल दो विकेट लिया था, हसरंगा दो विकेट लिया था, आकाशदीप ने एक विकेट लिया था। उसके बाद एक मैच हुआ दो हज़ार इक्कीस में, ग्लेन मैक्सवेल अच्छा खेला था, विराट कोहली अच्छा खेला, तो विराट कोहली भी हर मैच एम आई के अगेंस्ट हर मैच में अच्छा खेलता है। हर्षल पटेल उस मैच में भी चार विकेट लिया था, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना, रोहित शर्मा भी फोर्टी थ्री किया था। रोहित शर्मा विराट कोहली अच्छा खेलते हैं दोनों हेड टू हेड में, एंड हर्षल पटेल को विकेट अच्छा मिलता है, ठीक है। तो चलिए गाइस, अभी आरसीबी की तरफ से प्लेइंग इलेवन क्या होने वाला है। Faf du Plessis, Virat Kohli, Glenn Maxwell, Bracewell, Mahipal Lomror, Lomror Lomror, Dinesh Karthik, Shahbaz Ahmed, David Willey, Akashdeep, Harshal Patel, Mohammed Siraj, यही शायद होने वाला है प्लेइंग इलेवन। फैफ डुप्लेसी इसका रिकॉर्ड देख लेते हैं, रिसेंट फॉर्म दो आठ twenty seven fifty one thirty seven. T twenty में ओवरऑल थर्टी वन का बैटिंग का एवरेज है, इस वेन्यू में पाँच मैच में एक सौ बाईस किया है, हेड टू हेड में चौबीस का इसका एवरेज है। बढ़िया प्लेयर है भाई, टी ट्वेंटी में काफ़ी अच्छा खेलता है, अगर इनका टीम सेकंड में बैटिंग करता है तो इसको ज़रूर लेके चलना। विराट कोहली के बारे में तो क्या ही बताए भाई, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए। इस वेन्यू में थर्टी सिक्स का एवरेज है, हेड टू हेड में ट्वेंटी नाइन का एवरेज है, ठीक है। टी ट्वेंटी में ओवरऑल फोर्टी का एवरेज है, तो आप लेके जाना चाहते हो ले सकते हो, लेकिन टी ट्वेंटी में लास्ट कुछ मैचेस में उतना अच्छा अभी तक खेल नहीं पाया विराट कोहली, ठीक है। लेकिन भाई विराट कोहली विराट कोहली होता है, किंग किंग होता है, कभी भी अच्छा खेल सकते हैं, तो भाई इसको ज़रूर लेके चलना। ग्लेन मैक्सवेल इस वेन्यू में आठ मैच में one seventy eight run and head to head में ट्वेंटी फाइव का एवरेज है। भाई ये ना आपके लिए एक अच्छा पिक होना चाहिए, क्योंकि बॉलिंग भी आपको एक या दो ओवर करके देगा, साथ ही साथ भाई बैटिंग भी आपको तीन नंबर पे करके देगा। ये जो ऊपर वाला तीन चार बैट्समैन है ना, ये आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ब्रेसवेल भी आपको बॉलिंग बैटिंग दोनों करके देगा, मैक्सवेल भी हो सकते हैं एक या दो ओवर करके दे। अगर सिंगल लीग के सेफ पिक के बारे में बताए तो भाई मैक्सवेल से मुझे ब्रेसवेल अच्छा लगता है, ठीक है, क्योंकि बॉलिंग भी प्रॉपर करके देगा, प्रॉपर बॉलर के जैसा, बैटिंग भी ये कर लेता है, ठीक है। लेकिन मैक्सवेल का अगर आपको लेना है तो एज अ बैट्समैन के तौर पर इसको लेना। वहीं पर लोमर काफ़ी नीचे आ रहा है, अगर इनके टीम फर्स्ट में बैटिंग करता है तो as a grand league pick के तौर पर आप ले सकते हो। दिनेश कार्तिक सेम ही है, बहुत नीचे आ रहा है तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। शाहबाज अहमद भाई बॉलिंग ना ये दो तीन बार करके देगा, बैटिंग काफ़ी नीचे करके दे रहा है तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। डेविड विली एक स्विंग बॉलर है एंड हो सकता है डेथ में बॉलिंग करने आए तो डेविड विली अगर इनकी टीम फर्स्ट में बॉलिंग करेगा तो इंपॉर्टेंट होने वाला है। आकाशदीप आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक होना चाहिए। टी ट्वेंटी में overall thirty two match thirty eight wicket इसके नाम है। भाई ये ना एक विकेट टेकर बॉलर है, जब भी खेलता है विकेट लेता है। हेड टू हेड में एक ही मैच खेला, एक विकेट लिया था, ठीक है। तो अगर इनके टीम फर्स्ट में बॉलिंग करता है फिर इस हिसाब से आप इसको ट्राई कर सकते हो। अदरवाइज हर्षल पटेल, मोहम्मद सिराज आपके लिए दोनों इंपॉर्टेंट होने वाला है। हर्षल पटेल का हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत ही बढ़िया है, आठ मैच में सत्रह विकेट, इस वेन्यू में सत्रह मैच में ग्यारह विकेट। हालांकि इस वेन्यू में उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, ठीक है। हर्षल पटेल का रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं जा रहा है, लेकिन प्लेयर बहुत अच्छा है। अगर इनके टीम फर्स्ट में बॉलिंग करता है फिर इसको लेके चलना, सेकंड में बॉलिंग करता है तो आप ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। और सिराज तो भाई बढ़िया बॉलर है, इसको जरूर लेके चलना। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सा है, Virat Kohli, du Plessis, Maxwell, Bracewell, ये चार में से आप तीन को या फिर चार को ले सकते हो। और यहाँ से डेविड विली, हर्षल पटेल, मोहम्मद सिराज, सात प्लेयर में आप पांच या छह प्लेयर को लेके चलना, ठीक है। कैप्टन मैच किसी को देना तो Virat Kohli, Faf du Plessis, Bracewell grand league captain vice होगा और यार से मोहम्मद सिराज भी सिंगल लीग कैप्टन वाइज होगा अगर इनके टीम फर्स्ट में बॉलिंग करता है तो, ठीक है। बेंच पे भी काफ़ी सारे प्लेयर है, अगर कोई खेलेगा मैं आपको स्टार्ट भेज दूंगा। एमआई की तरफ से भाई प्लेइंग इलेवन होने वाला है Rohit Sharma, Ishan Kishan, Cameron Green, Surya Kumar Yadav, Tilak Varma, Tim David, Ramandeep Singh, Shams Mulani, Jofra Archer, Jason Behrendorff, Piyush Chawla. भाई पीयूष चावला आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक हो सकता है, ठीक है, विकेट टेकर बॉलर है। एमआई की तरफ से रोहित शर्मा, इसका रिकॉर्ड ठीक ठाक से जा रहा है टी ट्वेंटी में, बड़ा पारी नहीं खेल रहा है लेकिन अच्छा खासा खेल रहा है, ठीक है। हेड टू हेड में ट्वेंटी नाइन के बैटिंग का एवरेज, इस वेन्यू में भी अच्छा रिकॉर्ड है। टी ट्वेंटी I में ओवरऑल थर्टी वन का एवरेज है, तो लेके चलना इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा। ईशान किशन भाई इसका ना रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं जा रहा, आप देख सकते हो पाँच एक दो थर्टी सेवन तेरह तेरह, लेकिन प्लेयर ठीक ठाक है। इस वेन्यू में रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, head to head record twenty six का है। अगर ये टीम सेकंड में बैटिंग करता है, मतलब जब चेस करेगा तो आप इसको ईशान किशन को भी ले सकते हो, ठीक है। अदरवाइज अगर फर्स्ट में बैटिंग करता है तो ग्रैंड लीग में आप इसको ट्राई कर लेना। कैमरन ग्रीन भाई बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देगा तो इंपॉर्टेंट होने वाला आपके लिए। सूर्या कुमार यादव तो भाई आपको पता है कितना अच्छा फॉर्म से गुजर रहा है, हालांकि लास्ट कुछ मैचेस में फ्लॉप हो रहा है, लेकिन भाई प्लेयर बहुत शानदार है, कभी भी अच्छा खेल सकता है, तो आप लेके चलना सूर्या कुमार यादव को। तिलक वर्मा अगर इनके टीम फर्स्ट में बैटिंग करता है फिर आप इसको लेके चलना, क्योंकि टी ट्वेंटी में ओवरऑल काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है इसका, रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा जा रहा है, ठीक है। टिम डेविड काफ़ी नीचे आ रहा है तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर लेना। रमनदीप सिंह भी काफ़ी नीचे आ रहा है। Shams Mulani left arm orthodox bowler है, टी ट्वेंटी में ओवरऑल थर्टी फाइव मैच में फोर्टी विकेट इसके नाम है, रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक जा रहा है, आप लेके जाना चाहते हो ले सकते हो ग्रैंड लीग में। जोफ्रा आर्चर भाई ये ना हेड टू हेड में चार मैच में दो विकेट लिया है और अभी जो न्यू सर्जरी के बाद ये खेल रहा है उतना घातक मुझे नहीं लग रहा है, ठीक है, लेकिन बढ़िया प्लेयर है, बढ़िया बॉलर है। फर्स्ट पहले साल तो नहीं खेला था लेकिन इस साल खेलेगा, फर्स्ट मैच होने वाला है आज, तो आप इन, इनके टीम अगर फर्स्ट में बॉलिंग करते हैं फिर आप जोफ्रा आर्चर को भी लेके चलना। बियारडोब बियारडोब भाई शुरुआत में बॉलिंग करने आएगा तो आप लेके सक, ले सकते हो क्योंकि अच्छा बॉलर है। हेड टू हेड रिकॉर्ड एक मैच में एक विकेट, वेन्यू में एक मैच में एक विकेट। पीयूष चावला एक विकेट टेकर बॉलर है, इस वेन्यू में चौदह मैच में पंद्रह विकेट एंड लेग स्पिनर को इस ग्राउंड पे मदद मिलता है, तो भाई लेग स्पिनर को लेके चलना। यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन सा है? रोहित शर्मा, कैमरन ग्रीन, सूर्या कुमार यादव, तिलक वर्मा को अगर चाहो तो ले सकते हो। तीन प्लेयर वहाँ से इंपॉर्टेंट होगा, जोफ्रा आर्चर, बियार्डो, पीयूष चावला। ये छः सात प्लेयर में से आप पाँच या छः प्लेयर को लेके चलना। कैप्टन वाइज अगर किसी को देना है ग्रैंड लीग में पीयूष चावला को दे सकते हो, और तिलक वर्मा को अगर आप ले रहे हैं तो आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइज दे सकते हो। सिंगल लीग में कैमरन ग्रीन को as a captain vice try कर सकते हो। रोहित शर्मा भी सिंगल लीग के लिए कैप्टन वाइज अच्छा ऑप्शन है। बेंच पे भी काफ़ी सारे प्लेयर है, कोई अगर खेलता है मैं आपको भेज दूंगा स्टैट्स, ठीक है, टेलीग्राम में। प्लेयर बैटल देखा जाए तो विराट कोहली को पीयूष चावला ने आउट किया 93 बॉल पे तीन बार, मैक्सवेल ने आउट किया पीयूष चावला को, मैक्सवेल ने मैक्सवेल को आउट किया पीयूष चावला ने तीन बार, छः ओवर में तीन बार आउट किया, ठीक है। कार्तिक को आउट किया 47 बॉल पे दो बार। भाई पीयूष चावला का रिकॉर्ड बहुत ही बढ़िया है इसके अगेंस्ट, ठीक है। और मुंबई के जो बैट्समैन है वो हर्षल पटेल ट्वेंटी थ्री बॉल पे तीन बार आउट किया रोहित शर्मा को। सिद्धार्थ कौल ने सूर्य कुमार यादव को थर्टी बॉल पे एक बार आउट किया। तो प्लेयर बैटल में देखा जाता है कि भाई हर्षल पटेल अगर फर्स्ट इनिंग्स में बॉलिंग करते हैं तो रोहित शर्मा को काफ़ी बार आउट किया है। और यहाँ से पीयूष चावला भाई काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है इनके अगेंस्ट, तो ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो लगभग सारा प्लेयर के बारे में मैंने बता दिया है और कौन कौन इंपॉर्टेंट है, कौन कौन आपको लेके जाना चाहिए वो भी बता दिया है। जो पंत पिक मैंने बताया था आपको वो कौन कौन सा है, पीयूष चावला आपके लिए एक पंत पिक साबित हो सकता है आज के मैच के लिए। और, और एक दो जो पंत पिक होना चाहिए आपके लिए, तिलक वर्मा एक पंत पिक साबित हो सकता है आपके लिए, ठीक है। और यहाँ से रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की तरफ से भाई डेविड विलियर, आकाशदीप, ये दोनों में से किसी एक के साथ अगर चले जाना, अगर इनके टीम फर्स्ट में बॉलिंग करते हैं तो ये तीन पंत पिक मैंने बता दिया जो आप ले सकते हो, ठीक है। शहबाज अहमद को आप ले सकते हो, लेकिन इसको बॉलिंग ना दो या तीन ओवर ही मिलेगा, ठीक है। ब्रेसवेल आपके लिए इंपॉर्टेंट होना चाहिए सिंगल लीग के लिए। तो लगभग सारा प्लेयर के बारे में मैंने बता दिया है। अभी आपको मैं बताने वाला हूँ गिव अवे विन करने के लिए आपको क्या करना होगा। गिव अवे विन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है। आज आपको बताना है कि विराट कोहली कितने बॉल पे कितने बनाने वाला है। 48 बॉल पे अगर 40 रन बनाएगा, सॉरी मान के चलो 30 बॉल पे 40 रन बनाएगा, ठीक है। आपने क्या बताया कि भाई 29 बॉल पे 40 बनाएगा, तो मैं विनर आपको बना दूंगा। मतलब एक सही होना चाहिए और एक अगर आसपास भी होगा तो भी मैं बना दूंगा, ठीक है। लेकिन दोनों में से एक सही होना चाहिए। विराट कोहली कितने बॉल पे कितने बनाना बनाएगा वो आपको बताना है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में बताना है, जिसका आंसर सही आएगा वो उसको मैं विनर बना दूंगा। लेकिन भाई आप अगर फर्स्ट इनिंग्स के बाद आंसर दोगे तो आपको मैं विनर नहीं बनाने वाला हूँ एंड आगे जितने भी गिवे होगा उस पर आप पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ईमानदारी के साथ आंसर देना, आप अगर विन करोगे मैं आपको पैसा भेज दूंगा, मैच खत्म होते हैं, ठीक है। तो चलिए गाइस अभी डेमो टीम के बारे में आपको दिखाता हूँ। तो गाइस अभी के लिए मेरा टीम यही होने वाला है, ईशान किशन विकेट के सेक्शन में और बेटर ऑप्शन मुझे नहीं दिख रहा अभी। Virat Kohli, du Plessis, Rohit Sharma, Surya Kumar Yadav, Green, Bracewell, Siraj, Willey, Bairstow, Chawla, ये मेरा अभी के लिए टीम है। ये मेरा फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम मिलेगा आपका आफ्टर लाइन ऑफ टेलीग्राम में, ठीक है। तो उसका लिंक मैं आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट सेक्शन में दे दूंगा, पिन करा हुआ। एंड और एक बात मैं बताना भूल गया भाई, चॉइस इलेवन में खेलना मत भूलना। चॉइस इलेवन में अभी जो न्यू टीडीएस रूल चालू हुआ है एक तारीख से, चॉइस इलेवन में अभी तक टीडीएस का कोई अपडेट नहीं आया है, अभी तक टीडीएस का कोई एक रुपी भी चार्ज नहीं कट रहा है, ठीक है। तो भाई आप चॉइस इलेवन में अभी खेल सकते हो। जब टीडीएस अपडेट होगा इस ऐप पे मैं आपको अपडेट दे दूंगा, तब तक गाइस अदर्स ऐप पे भाई बहुत ज़्यादा पैसा आपका काट लेगा, ठीक है। लेकिन अभी के लिए इस पर अभी तक चालू नहीं हुआ है, तो आप इसका फ़ायदा आप ले सकते हो एंड इस पर खेल सकते हो। चॉइस इलेवन का लिंक आपको यूट्यूब डिस्क्रिप्शन में एंड टेलीग्राम चैनल में कहीं पर भी मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड हाँ भाई गिव अवे विन करना मत भूलना। गिव अवे विन करने के लिए क्या करना होगा वीडियो के बीच में मैंने बता दिया, ठीक है। ईमानदारी के साथ खेलना, मैं पहले ही बता रहा हूँ आपको। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।